हालो फ्रेंड स्वागत है आपके अपने चनल दीवर्टास में दोस्तों यदि आप भी चाहते हैं कि आपके घर में कभी भी पैसों की कमी न हो आप जो कोई भी काम करें धन संबंदित आप जो कोई भी काम करें उस हर काम में आपको आप जितनी चाहते हैं उस तरह की आपको स अधिक सफलता मिले तो मैं चले सब्सक्रμέँ को इस उपाइब बता यह इस इस कुछ हर कामने फैसे का सब्सक्राइब स播़िते हैं यह दोस्तों उपाइब वहुंत आसन है आप लेकिन आपको बता दू मुझे आप जांते हिंदु संस्कृति में चावल का काफी महत्व है धान का काफी महत्व है आपने देखा होगा कि धान लगाए एक जगह जाता है और वह फल दूसरी जगह जाकर देता है तब जब कण्या को भी विदा किया जाता है तो उसको धान दिया बिजद्र की कि उन्हें उसके दौक्त का सबस्टा जाता है कि यह फोई हैं कि तो इसी पर से मैं आज आपको आप आपको जो कोई भी पूचा का सथान हो जिसमें आप जहाँ कहीं भी हल्दी लख रखते हो वहाँ पर आपको क्या करना है बुद्वार के दिन सवेरे आपको अक्षत लेने हैं साथ चावल के दाने लेने हैं जो संकुए हो कहीं से टूटे फूटे ना हो ऐसे साथ चावल के दाने आपको लेने हैं और जो कोई भी आपका पूजा इस्थान है जिसमें आप हल्दी रखते हैं उसमें नीचे आपको चावल के दाने डाल देने हैं और नित्य प्रति आप जैसी पूजा करते हैं वैसी ही करनी हैं दूसरे दिन सवेरे से मतलब गुरुवार से आपके घर का जोगी व्यक्ति में इनकम का सोर्स जो व्यक्ति भी हो चाहे कोई भी हो उस व्यक्ति को क्या करना है कि उस चावल के दाने का टीका अपने माते में लगा कर चले जाना है फिर निवह कहीं भी गिर जाया कुछ भी ओजा ें वह जग भी घर से निकले उस चावल के दाने को लगा करके जाए इसका इतना सत है कि यदी आपके घर से बाहर निगर आपने घर से बाहर कड़ना और तब-दिक यदि वह चावल का दाना आपके सिर पर है तो समझे आपका उस दिन काम सफर होना तरह है लगातार रोज एक एक दाना आपको लगातार के दाना है अगले बुझवार को फिर उसी तरीके से आपको उसमें साथ चावल के दाने डाल देने हैं इस तरीके से लगातार इस क्रिया को आप करते रहेंगे तो जब तक आप जिस किसी भी काम में जाएंगे हर काम में आपको सफलता मिलती चरे जाएगी तो दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया और बहुत ही आसान उपा है तो आप इसे और भी लोगों को बताएए ताकि वो भी अपने काम में सफल हो और आपको पुलनी की प्राप्ती हो तो देखते रहें देप्रिकास और अपने जिम में लावादित होते रहें धन्यवादे